सो वेलकम यू स्टूडेंट ये फोटोशॉप की ऑनलाइन क्लासेस शुरू होने जा रही है। तो uh, हमारे पास काफ़ी हमने टूल्स सीख लिए हैं। तो अगर आपने टूल्स नहीं सीखा तो प्लीज़ मेरे पहले ट्यूटोरियल में जाकर सारे टूल्स को आराम से सीख सकते हैं। सो, अगला हम टूल्स के बारे में हम सीखते हैं। अभी हमने पिछली ट्यूटोरियल में हमने ग्रेडियंट के बारे में सीखा था। आज हम सीखेंगे ब्लर टूल के बारे में। अगर मान लो ब्लर टूल ज़्यादातर इस टूल्स का इस्तेमाल क्यों दे रखा है आप खुद सोचो। अगर ब्लर अगर मुझे सिंपल करना हो तो मैं इफेक्ट में जाकर फिल्टर में जाकर या सेलेक्ट में जाकर जिसमें भी जाकर मैं उसमें फिल्टर में जाकर मैं इसमें ब्लर कर सकता हूँ। लेकिन इसमें टूल्स क्यों दे रखा है? अगर आप इसमें टूल्स इसलिए दे रखा है, जैसे मान लो मैं एक इमेज ओपन कर लेता हूँ मैं। सो, मैंने इमेज को ओपन कर लिया है। अब मैं क्या चाहता हूँ कि मैं चाहता हूँ कि जब भी कुछ चीज़ पार्टिकल कुछ ऐसी चीज़ पार्टिकल्स जो है वो मुझे ब्लर नज़र आए। आपने देखा होगा जब हम फ़ोटो खींचते हैं तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो ब्लर नज़र आती हैं। जैसे मान लो ये हमारा पिक्चर्स है, अगर हम इसके बैकग्राउंड को ब्लर करना चाहते हैं तो हम आराम से बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये ब्लर हमारा टूल्स है, अगर हम ब्लर ब्लर टूल्स को मैं क्लिक कर देता हूँ, इसकी प्रॉपर्टी को हम समझते हैं। साइज़ हमारे पास जो है जिस डिस एक्सप्रेशन में रखना है, आप उस, उसी साइज़ में इसको रख सकते हैं। अगर हार्डनेस लो करनी है या बढ़ानी हो। सो, तो हमने क्या करना है कि कुछ चीज़ जो है पर्टिकुलर कुछ चीज़ जो है इसे ब्लर करना है। सो, मुझे क्या करना है पर्टिकुलर कुछ चीज़ को मुझे ब्लर करना है, सिर्फ कुछ पर्टिकुलर चीज़ को। जैसे मान लो ये कार है, मैंने क्या करना है कि जो बैकग्राउंड वाला हिस्सा है या सड़क वाला हिस्सा है मुझे उसे ब्लर करना है। मुझे चाहिए कि मैं पर्टिकुलर इसको ब्लर करूँ सबसे पहले। तो मैं क्या करूँगा, इसको हल्का का यहाँ पर ब्लर करता रहूँगा। सॉरी, इससे पहले हम क्या करेंगे, आ, इसका हम डुप्लीकेट लेयर लेंगे। इससे क्या होगा, आपको कंफर्म समझ आ जाएगा ये हमारा ओरिजिनल है और इसमें हम ब्लर अप्लाई करेंगे। एंड then इसको भी हम ब्लर करते हैं, इसको भी हम ब्लर करते हैं। इसमें ब्लर हो चुका है। सो देखो इसमें ब्लर हो चुका है। इसको कैसे पता, मैंने तभी दो पॉइंट लिया है। देखते हैं, इसको मैं अगर आंख बंद कर दूं, पहले ऐसे था और अब ऐसे हो गया, पहले ऐसे था अब ऐसे हो गया। इससे क्या हो सकता है कि अगर हमने कोई भी पर्टिकुलर चीज़ को अगर हमने ब्लर करना हो तो हम पर्टिकुलर चीज़ को भी हम ब्लर कर सकते हैं। जैसे देखो अब मैं इसको ब्लर कर रहा हूँ, इसका पर्टिकुलर हर चीज़ को मैं ब्लर करना चाहता हूँ ताकि ये सॉफ्टनेस काफ़ी अच्छे नज़र आए मुझे। हम्म, तो ब्लर हो चुका है पर्टिकुलर। अगर आप इसकी आइज़ को बंद करते हैं, अगर आप इसे जूम करेंगे, अगर आप इसकी लाइट को बंद कर देते हैं, अब आप देख सकते हैं कितना ब्लर का इफेक्ट आपको नज़र आ रहा है। तो ये चीज़ें हैं काफ़ी। अगर आप इसमें ब्लर का इस्तेमाल करना चाहते हैं, आपका कोई फेस है या फिर आपकी कोई फ़ोटो आपने क्लिक कर रखी है उसके बैकग्राउंड में ब्लर नहीं हो रखा है, तो आप फोटोशॉप में भी इसको ब्लर कर सकते हैं आराम से। सो, अगला हम टूल्स के बारे में हम करते हैं जिसका नाम है शार्प टूल। अगला टूल है शार्प टूल। पहले हमने ब्लर किया था, अब हम चाहते हैं कुछ ऐसी पर्टिकुलर चीज़ जो शार्प हो, मतलब जो ब्लर हमें नज़र आ रही है। अगर मैं चाहता हूँ कि देखो इस गाड़ी में कुछ कुछ ब्लर नज़र आ रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि शार्प हो, तो हम क्या कर सकते हैं, शार्प को ओपन करके इसको मैं ओपन कर लेता हूँ एंड then अगर जो भी मुझे शार्प चाहिए, जैसे मैंने इसको जूम कर देता हूँ प्लस करके, अगर मान लो मुझे पर्टिकुलर गाड़ियों में शार्प ही चाहिए, ये ज़्यादातर इसमें इफेक्ट नहीं नज़र आए, तो मैं धीरे धीरे इसमें शार्प का क्लिक करता रहूँगा। तो ये क्या होगा, पर्टिकुलर ये शार्प होते रहेंगे, इसमें किसी में भी ब्लर नज़र नहीं आएगा। अगर आप देख सकेंगे, इसको मैं पर्टिकुलर शार्प कर रहा हूँ और मैं इसको भी आगे ले आता हूँ। ये भी मुझे लगता है ब्लर हो रखा है, इसको भी मैं पर्टिकुलर शार्प कर देता हूँ और ये ब्लर हो चुका, शार्प सही हो चुका है। जहाँ जहाँ भी आपको लगता है कि वो ब्लर होने लग रहा है, आप उसको पर्टिकुलर शार्प बना सकते हैं। सो, इसको देखते हैं, हम इसको जूम करते हैं। अगर आप इसको जूम करते हैं तो देखो इसकी गाड़ी का जो शीशा है वो कैसे नज़र आ रहा है। पहले ऐसे था, अब पर्टिकुलर शार्प नज़र आ रहा है। ठीक है, तो काफ़ी इफेक्ट आपको नज़र आ रहा होगा। सो, किसी भी ब्लर चीज़ को अगर अगर किसी भी पर्टिकुलर को अगर हमने ब्लर करना हो या बैकग्राउंड को ब्लर करना हो या फोटो हमारी फोकस हो सके या किसी को शार्प करना हो, जो ब्लर होगा उसको शार्प करना हो, तो हम इसके भी थ्रू ब्लर कर सकते हैं। लेकिन अगर हम फ़िल्टर में जाकर हम शार्प और ब्लर हो या फिर हम ब्लर या शार्प हम अगर हम करते हैं तो उससे क्या होगा, वो सभी में अप्लाई होएगा, पर्टिकुलर एक एक चीज़ में नहीं बल्कि सभी में अप्लाई होएगा। तो इससे क्या होगा, हम सभी के बजाय हम उसी चीज़ में अप्लाई कर सकते हैं जिसमें हमें अप्लाई कराना हो। ठीक है, सो नेक्स्ट हमारे पास टूल है जिसका नाम स्मूदिंग, नेक्स्ट टूल है स्मूदिंग टूल्स, जिसका काम क्या है, अगर मैं किसी चीज़ को अगर मैं दबाना चाहता हूँ, फॉर एग्जांपल अगर मैं बड़ा कर देता हूँ इसको एंड then इसको मैं छोटा कर देता हूँ। अगर मैं क्या करता हूँ, अगर मैं इस पर्टिकुलर चीज़ को आगे लाता हूँ, अगर मैं पर्टिकुलर चीज़ को अगर मैं आगे आगे लाता हूँ, मुझे मैं चाहता हूँ कि मुझे कुछ इस तरह नज़र आए, तो आप इस स्मूथिंग टूल के थ्रू आप कर सकते हैं। जैसे मान लो एक तरह का आप ये पिंच मान सकते हो, जैसे हम किसी भी आ, आपने देखा होगा अगर हम किसी के फेस के ऊपर अगर उंगली मारते हैं तो वो दो थोड़ी थोड़ी दब जाती है, तो इसके उसके हिसाब से हम इसका काम कर सकते हैं। अगर मुझे आगे आगे लाना हो तो हम इसको आगे आगे भी ला सकते हैं। ठीक है, तो इसका काम यही है। आप इसकी जैसे जैसे स्ट्रेंथ वगैरह देखना चाहते हैं तो आप इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। सो, आपको ब्लर टूल और शार्प टूल और टूल, ब्लर टूल और शार्प टूल आपको प्रॉपर्ली समझ आ चुका होगा। अगर कोई डाउट है तो प्लीज़ मेरे चैनल में कमेंट्स कर दीजिएगा, पूरा क्लियर भी कर दूंगा। और अगर लाइक करना है, अगर लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अगर सब्सक्राइब की, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करिएगा। So thank you.